गुड मॉर्निंग, मैं doctor Dinesh Gupta, Narayana multi speciality hospital में कैंसर सर्जन। आज हम ब्रेस्ट कैंसर के विषय में बात करेंगे। महिलाओं में सब पाया जाने वाला सबसे कॉमन कैंसर ब्रेस्ट कैंसर ही है। ब्रेस्ट कैंसर का सबसे कॉमन लक्षण है ब्रेस्ट में गांठ का महसूस होना, जो कि शुरुआत में दर्द रहित होती है, वह हार्ड होती है। इसके अलावा ब्रेस्ट में सूजन आना, ब्रेस्ट में पेन होना, निप्पल से डिस्चार्ज आना, वह ब्रेस्ट में रेडनेस, ब्रेस्ट की स्किन में रेडनेस आना, इनमें से किसी भी सिम्टम या किसी भी लक्षण के पता लगने पर आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें व टेस्ट कराएं। ब्रेस्ट कैंसर के जो लंप होते हैं वो दो तरह के होते हैं, सिंपल लंप और कैंसरस लंप। सिंपल लंप जो है वो अपनी जगह पर टाइम के साथ साइज में बढ़ते रहते हैं, लेकिन वो शरीर के दूसरे हिस्सों में नहीं फैलते। वहीं जो कैंसरस लंप होते हैं वो समय के साथ साथ अपने साइज में इंक्रीज तो होते ही हैं, लेकिन वो शरीर के दूसरे हिस्सों में भी फैल सकते हैं। ब्रेस्ट कैंसर को अर्ली डिटेक्शन कैसे कर सकते हैं? इसके तीन तरीके होते हैं। ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन, इसमें 20 साल की उम्र के बाद महिलाओं को हर महीने अपनी ब्रेस्ट को सेल्फ चेक करना चाहिए। क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन, इसमें 20 साल की उम्र के बाद हर तीन साल में डॉक्टर द्वारा जांच कराएं। और मैमोग्राम, 40 साल की उम्र के बाद हर साल में एक बार मैमोग्राफ मैमोग्राम कराना चाहिए। इन तीनों पद्धति से हम कैंसर को जल्द से जल्द पता लगा सकते हैं। कैंसर ब्रेस्ट कैंसर के इलाज में सर्जरी, chemotherapy व रेडियोथेरेपी तीनों का इम्पोर्टेंट रोल होता है। अर्ली स्टेज में पहले ऑपरेशन करके बाद में chemotherapy या रेडियोथेरेपी दी जाती है जरूरत पड़ने पर। एडवांस स्टेज में पहले chemotherapy देकर बीमारी को कम किया जाता है, फिर ऑपरेशन किया जाता है और उसके बाद जरूरत हो तो रेडियोथेरेपी दी जाती है। ब्रेस्ट कैंसर के सर्जरी में आ, सबसे पहले कैंसर कंफर्म करने के लिए बायोप्सी की जाती है। उसके बाद रेडिकल सर्जरी है जो मेस्टेक्टमी कहते हैं हम जिसे, उसमें ब्रेस्ट को कंप्लीट निकाला जाता है ताकि कैंसर से छुटकारा पा सके। आजकल एक नई टेक्निक आई है जिसमें ब्रेस्ट कंजर्विंग सर्जरी बोलते हैं। इसमें ब्रेस्ट के सिर्फ कैंसरग्रस्त हिस्से को निकाला जाता है, इससे ब्रेस्ट की नॉर्मल शेप बच जाती है। आजकल प्लास्टिक सर्जरी और ऑन्को ब्रेस्ट ऑन्कोप्लास्टी के द्वारा ऑपरेशन के बाद कैंसरग्रस्त पार्ट को निकालने के बाद हम ब्रेस्ट को रिकंस्ट्रक्शन भी कर सकते हैं, जिससे ब्रेस्ट की नॉर्मल शेप लगभग लगभग बना सकते हैं। इसके अलावा एक sentinel lymph node biopsy technique है जिससे हम एक्सिला की लिम्फ नोड पता करके पूरा एक्सिला डायसेक्शन अवॉइड कर सकते हैं ताकि पेशेंट को कम से कम तकलीफ हो।
कुछ कंडीशन में पैलिएटिव सर्जरी की जाती है, जिसमें हम ब्रेस्ट कैंसर को जड़ से तो ख़त्म नहीं कर सकते, लेकिन उसको सिम्टम्स को आराम देने के लिए मैस्टेक्टमी की जाती है। एक रिपोर्ट के अनुसार सन 2018 में ब्रेस्ट कैंसर के 16 से 17 लाख नए केसेस पाए गए। वह 2018 में 8 लाख से अधिक पेशेंट्स की ब्रेस्ट कैंसर की वजह से डेथ हुई। सही समय पर इलाज कराकर हम इनमें से तीन में से एक डेथ को प्रिवेंट कर सकते हैं। अगर हम स्टेज वन में ब्रेस्ट कैंसर का इलाज कराते हैं तो 90 से 95 परसेंट चांसेस हैं ठीक होने के। वहीं स्टेज फोर में इलाज कराने पर ये चांसेस 20 से 25 परसेंट रह जाते हैं। इसलिए ब्रेस्ट कैंसर का पता लगते ही जल्द से जल्द इलाज कराएं, जिससे आपकी ठीक होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। धन्यवाद।